अरे ये कहाँ पे आ गया मैं, इतनी जल्दी मैं यहाँ पे आ गया? नहीं नहीं, वापस चलता हूँ वहाँ पे जहाँ पे बैठा हुआ था। ओह माय गॉड, फाइनली दोस्तों मैं वापस अपनी बिटिया के पास आ गया। अचानक मैं कहाँ पहुँच गया था? वहाँ पहुँच गया था जहाँ मुझे आप लोगों को ले जाना है। एक्चुअली वो जगह वो है जहाँ पे मैं इंग्लिश बोलना सीखिए, इंग्लिश स्पोकन के क्लासेस लेता था। अब आप बोलेंगे क्या बात कर रहे हैं आप, वहाँ पे इंग्लिश स्पोकन के क्लासेस लेते थे? दोस्तों कुछ Condition ऐसी हुई थी, कुछ सिचुएशन ऐसी मेरे सामने आ गई थी 2016 के टाइम पे, जिसमें मुझे तीन से चार महीने इंग्लिश स्पीकिंग की क्लासेस स्टार्ट करनी पड़ी थी। वो भी मैंने ऑलमोस्ट आई थिंक हाँ उसी टाइम चालू किया था। मैं आपको बताऊंगा रीज़न क्या है, वहाँ पहुँच के करते हैं बातें, चलते हैं वापस वहाँ पे, हम आपको बताएंगे Condition क्या थी, सिचुएशन क्या थी, किस लिए स्टार्ट करना पड़ा था, और वो जगह आपने देखी होगी। तो उसको मैंने एकदम सिस्टमेटिक के साथ में उसको प्रॉपर में मैंने खुद और मेरे मामा दिनकर मामा, हम दोनों ने साथ में मिलकर के वो जगह प्रॉपर वे में तैयार की और वहाँ पे मैंने क्लासेस स्टार्ट कर दिया था लेना। कम से कम 40 से 50 लोग थे, 40 से 50 लोगों की मैंने वहाँ पे बैच कंप्लीट की और उसके बाद चलिए वहाँ चलते हैं, वहाँ बात करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ से शुरुआत होती है, यहाँ पे जीना है, यहाँ से चढ़ कर के ऊपर जाना पड़ता है। और हुआ क्या था कि मैं बहुत जल्दबाजी में नीचे उतर रहा था तो यहाँ पे गिरा, जो गिरा था पीठ के बल, मुझे लगा रीढ़ की हड्डी गई, बच गया था दोस्तों, उस Time बच गया था, कुछ हुआ नहीं, थैंक्स टू गॉड। और ये खुल जा सिम सिम, दरवाज़ा खुल गया और ये सामने क्लास आपको दिखी।
देखा दोस्तों आप लोगों ने चीज़ें कैसी यहाँ पे, लेकिन जैसी भी हैं अच्छी हैं। तो दोस्तों वापस हम लोग आ चुके हैं उसी जगह पे जहाँ पे मैं क्लासेस लेता था। यहाँ पे मैं इंग्लिश बोलना सीखे की क्लासेस लेता था। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या बात कर रहे हैं आप, यहाँ पे इंग्लिश बोलना सीखे की क्लासेस इस जगह पे, ये जगह तो पूरी खंडहर हो गई है, यहाँ पे आप कैसे क्लासेस लेते थे? अगर आप देखेंगे तो ये जगह वैसे ही पहले से ही ऐसी थी। जो आप सामने देख रहे हैं दरवाज़ा, यहाँ पे मैंने बोर्ड लगाया था, आपको मैं फ़ोटो दिखा दूंगा, आप फ़ोटो में भी देख रहे होंगे। और यहाँ पे मैं लगा दिया था पर्दा, इसको मैंने पैक कर दिया था क्योंकि यहाँ से जो हवा आती थी, हवा पानी वानी, और ऊपर से कभी-कभी पानी भी गिरता था, इसको भी मैंने पैक कर दिया था। यहाँ पे कुछ ऐसे ही डिज़ाइन की कुछ चीज़ें लगा दी थी, यहाँ पे पोस्टर लगा दिए थे, इसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव कर दिया था। और इंग्लिश बोलना सीखे क्लासेस स्टार्ट कर दिए थे यहाँ पे। अब आप कहेंगे कैसे क्या भाई, कैसे क्या आपने यहाँ पे क्लासेस ले लिया और ये सब चीज़ें बराबर दोस्तों। लेकिन कैसा होता है, जिसको सीखने की इच्छा होती है ना, वो जगह देखता नहीं है, वो देखता है क्वालिटी, सिखाने की क्वालिटी अगर अच्छी है ना तो दैट्स इट. आप सीख रहे हैं ना चीज़ों को, वो मैटर करता है यहाँ पे। तो ये अगर आप देखेंगे अभी की Condition, अभी की Condition और पहली Condition सेम ही है, कोई फ़र्क नहीं था। बस इसको मैंने आके साफ़ सफाई करवा दी थी, पर्दे लगा दिए थे, बोर्ड लगा दिए थे, चेयर लगा दी थी और बस क्लासेस स्टार्ट कर दिया था। और इसके आप बाहर देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे ऐसे गैलरी टाइप में है, आराम से यहाँ पे बाहर बैठ करके हम लोग डिस्कस करते थे। डिबेट सेशन बाहर होता था और क्लासेस यहाँ पे अंदर होती थी। स्पेस बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। और इस बैच में, मतलब इस जगह पे दस दस की बैच होती थी, एक बैच में दस लोग। यहीं पे सिखाया मैंने, यहीं पे सिखाया है और बंदे सीख के जा भी चुके हैं, अभी भी मेरे टच में हैं वो लोग। लेकिन वो इंसिडेंस ही ऐसा हुआ था कि मुझे यहाँ पे क्लासेस लेना स्टार्ट करना पड़ा। ये एक्चुअली मेरी मम्मी का गांव, मतलब घर, सामने अगर आप देखें दोस्तों, अगर आप ये देख रहे होंगे बिल्डिंग, तो ये बिल्डिंग यहाँ ननिहाल, मेरे नानी का घर, मतलब मम्मी का जन्म यहीं पे हुआ था। मम्मी का गांव यही है शिरोड़, और वाइफ का भी गांव शिरोड़ ही है। <laughs> अरे बाप रे, पूरा ओपन है। अगर मैं यहाँ से छलांग मार दूँ तो डायरेक्ट नीचे जाऊँगा। हम्म, ये पैक है और इसको बोलते हैं Patil Wada. क्या बोलते हैं? Patil Wada. I think 120 साल, 100 साल या 120 साल पुराना ये वाड़ा है। और ये आता है ब्राह्मणपुरी एरिया, शिरोड़ में है ब्राह्मणपुरी एरिया। वहाँ पे आप, आप किसी से पूछेंगे Patil Wada कहाँ पे, तो आपको बताएंगे। वो देखिए Patil Wada. दोस्तों, मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इंग्लिश बोलना सीखेंगे, क्लासेस लूँगा कभी लाइफ में भी। ऐसा कभी मैंने सोचा भी नहीं था, ऐसा मेरा कुछ प्लान था ही नहीं। लेकिन हुआ क्या था कि 2016 में जब मेरे पापा बीमार हुए तो उनको हो गया था lung fibrosis. Almost 50 to 60% lungs काम करना बंद कर चुके थे। तो डॉक्टर ने बोला था कि आप अपना काम छोड़ दीजिए, क्योंकि उनका जो बिज़नेस है वो है एसिड का काम है, चांदी, सोना चांदी गलाना पकाना वाला काम है। तो उसमें कैसा होता है, धुआं हुआ उठता ही रहता है। तो डॉक्टर ने बोल दिया था कि आप ये काम मत करें। तो 2016 में उन्होंने कुछ 6-7 महीने के लिए काम बंद कर दिया था। फिर बाद में उनको अगस्त में फिर से बीमारी हो गई। फिर से बीमारी आने के बाद उनको फिर से एडमिट कर दिया गया। एडमिट करने के बाद मैंने कंपनी को छुट्टी के लिए अप्लाई किया और छुट्टी मैंने ली थी कुछ 10 दिनों के लिए। लेकिन फिर मुझे वो बाद में <clears throat> फिर मुझे वो बाद में एक्सटेंड करनी पड़ी, तो ऑलमोस्ट उसमें चला गया महीना। तो कौन सी कंपनी एक महीना रुकेगी, तो इसीलिए फिर मुझे मजबूरी में जॉब छोड़ना पड़ा और मैंने जॉब छोड़ दिया और मैंने अपने पापा को खो दिया। 2016 में ही said goodbye to this world. तब मैंने सोचा कि करना क्या है, फार्मा में जॉब तो मिल जाएगा लेकिन टाइम लगेगा, उस टाइम वैकेंसी भी नहीं थी। तो मैंने कहा चलो तब तक जब तक खाली बैठा हूँ जॉब सर्च कर रहा हूँ, क्यों ना क्लासेस स्टार्ट कर दी जाए। तो ये जगह देखी मैंने, मुझे अच्छी लगी। मैंने कहा बस थोड़ा सा इसमें सब कुछ सिस्टमेटिक लगाना पड़ेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, स्टार्ट करते हैं। तो मैंने जब क्लास स्टार्ट किया तो मुझे लगा नहीं था कि मुझे इतना अच्छा रिस्पांस मिलेगा। लोग जुड़ते गए, क्लासेस स्टार्ट होती गई, बंदे लोग आते गए।
स्टूडेंट लोगों को मैं क्लास इंग्लिश बोलना सिखाता गया, माउथ पब्लिसिटी होते गई और वो क्लास बढ़ने लगी, बढ़ने लगी। तो बढ़ने लगी तो फिर मेरा माइंड डाइवर्ट होने लगा कि चलो यही करते हैं कंटिन्यू, इसी चीज़ को हम आगे कंटिन्यू करते हैं, इंग्लिश बोलना सीखिए, यही क्लास हम यहीं पे कंटिन्यू करते हैं। फिर हुआ क्या कि मम्मी वहाँ पे अकेले, पापा का बिजनेस है, चल रहा है पार्टनरशिप में, मम्मी वहाँ पे अकेले हैं तो करूँ क्या। तो मैंने वाइफ को बोला चलो चलते हैं वापस फतेहपुर बाराबंकी और वहाँ पे स्टार्ट करते हैं, यही क्लासेस वहाँ पे लेते हैं। यहाँ पे ले लिया है ना, यहाँ पे अच्छा रिस्पॉन्स मिला ना, तो वहाँ मिल जाएगा, मम्मी भी साथ में आंखों के सामने रहेंगी, मम्मी को भी अच्छा लगेगा और हम लोगों को भी टेंशन नहीं कि हम लोग यहाँ मम्मी वहाँ, चलो चलते हैं वहाँ पे। तो हम लोगों ने सारा सामान पैक कर दिया, रूम छोड़ दिया और चले गए। तो चले जाने के बाद वहाँ पे फिर मैंने एक साल इंग्लिश बोलना सीखिए के क्लासेस लिया, उसकी फ़ोटो भी आप देख लीजिए, आपको दिख रही होगी फ़ोटो। तो वहाँ पे मैंने क्लासेस लिया, तो वहाँ पे क्या हुआ कि जंप बैठा, लेकिन इतना भी नहीं रिस्पॉन्स अच्छा मिल रहा था। फिर मैंने सोचा कि मैं कर क्या रहा हूँ यार, ये हो क्या रहा है, एक साल लगा दिया यहाँ पे, जितना चाहिए उतना रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा और घर में ले रहा हूँ, कोई रूम रेंट देना नहीं है। वैसे रेंट यहाँ भी मुझे नहीं देना पड़ा था क्योंकि ये तो फ्री भी था, पूरा फ्री में था। तो फिर करूँ क्या फिर मैं मैंने कहा चलो मम्मी से डिस्कस किया, बैग बांधा, सब कुछ पैक किया, फिर वापस आ गया शिरोड़। और शिरोड़ में आने के बाद फिर से मैं फार्मा फील्ड के साथ जुड़ गया। मुझे फ़ोन आते हैं अभी भी, एज ऑन डेट मुझे फ़ोन आते हैं कि आप क्लासेस लेते हैं क्या। मैंने कहा नहीं भाई, तीन चार साल पहले लेता था, अब बंद कर दिया है, अब नहीं लेता हूँ। और वो भी तीन चार साल पहले कितने, तीन महीनों के लिए लिया था यहाँ पे, और छः सात महीने लिया था मैंने फतेहपुर में, बस दैट्स इट. तो जो गैप हुआ ना, तो मुझे गैप बताना पड़ता है दोस्तों, मुझे एक ऐसा है जॉब में दिखाना पड़ता है कि जो गैप है वो गैप किस लिए हुआ था, वैलिड रीज़न है, इसीलिए मेरा सिलेक्शन हो गया और मैं एज ऑन डेट फार्मा के साथ एसोसिएट हूँ और मैं फार्मा कंपनी में जॉब कर रहा हूँ। लेकिन ये जो पुरानी यादें होती हैं ना, ये कभी भी नहीं भूली जा सकती कि यहाँ पे मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं और सिखाई हैं। अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा। आज यहाँ पे आया तो यादें ताज़ा हो गई हैं। बस Condition देख के थोड़ा सा बेकार लग रहा है। वैसे भी यहाँ रहने के लिए कोई रहता नहीं ऊपर, तो आप जब कोई रहेगा नहीं तो सब साफ़ सफाई कैसे होगी। लेकिन अभी भी एकदम मेंटेन है। बस जैसे जैसे ये पुराना होता जा रहा है तो वैसे वैसे चीज़ें थोड़ी थोड़ी कमज़ोर होती जा रही हैं, लेकिन उतनी भी कमज़ोर नहीं हो रही है क्योंकि आप देखेंगे तो बहुत ही मजबूत काम है ये दोस्तों। लेकिन इन सब चीज़ों से मैंने एक चीज़ सीखी कि कोई भी Condition आए, कोई भी प्रॉब्लम आए, अपने को Face करना है, अपने को Face करना है और डटे रहना है, हार नहीं मानना है। अगर आपने हार मान लिया कि अब मेरा क्या होगा, अब मैं क्या करूँगा, कैसे करूँगा, पापा नहीं है, मैं मानता हूँ कि मेरे पापा नहीं है, मम्मी है, मम्मी का सपोर्ट है, पूरा सपोर्ट है उनका मेरे साथ, हमारे साथ पूरा सपोर्ट है, लेकिन फिर भी कहते हैं ना, पापा पापा ही होते हैं, पापा की कमी कोई नहीं पूरी कर सकता। याद आती है उनकी, बहुत बहुत याद आती है, लेकिन फिर भी मैं सोचता हूँ कि अपने को करते रहना है, चीज़ों को डटे रहना है, हार नहीं मानना है।
अपने बलबूते पे चीज़ों को करके आगे बढ़ना है ज़िंदगी में, क्योंकि अगर हाँ डैड होते तो उनका सपोर्ट होता, उनका सपोर्ट होता तो चीज़ें और अच्छी तरीके से होती जाती। अब वो नहीं है, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा मुझे Face करनी पड़ती है कभी-कभी, लेकिन क्या करें, डिसाइड कर लिया है, ठान लिया है कि हार नहीं मानना है, जो भी चीज़ें होंगी मैं उसको Face करते जाऊंगा, करते जाऊंगा और आगे बढ़ते रहना है, बढ़ते रहना है। फिर चाहे जितनी भी प्रॉब्लम आए, प्रॉब्लम को बस देखूंगा और स्माइल दूंगा और निकलते जाऊंगा आगे। दोस्तों मैं आप लोगों से बस यही कहना चाहूँगा कि, कि Condition कभी भी किसी भी तरीके से आ सकती है इंसान के जीवन में, बस अपने को हार नहीं मानना है, हार नहीं मानना है। एक बार आपने हार मान ली ना, सब ख़त्म, सब ख़त्म। तो दोस्तों मैं अब वीडियो क्लोज़ करने जा रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ही दीजिए। So thank you so much for watching video, please keep on watching, bye bye, take care.